आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे कहा गया हमें एक रेक्टेंगुलर फील्ड दे रखा है जिसके डायमेंशन है ट्वेंटी बाई फोर्टीन। इसमें हमने कॉर्नर में एक पिट डग करा है जिसके डायमेंशन है six metre long, three metre wide and two point five metre deep. इसमें से जो हमने मिट्टी निकाली है वो हमने बाकी बचे हुए जो रेक्टेंगुलर फील्ड है उसके ऊपर यूनिफॉर्मली स्प्रेड कर दिए, तो जो लेवल होगा वो ग्राउंड से थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा। तो वो कितना लेवल अप हो, कितना लेवल इंक्रीज होगा, वो हाइट हमें फाइंड करनी है। तो देखिए हम क्वेश्चन को कैसे फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले volume dug out equals to six into three into two point five metre cube. इस रेक्टेंगल के डायमेंशन है बड़े वाले के ट्वेंटी बाई फोर्टीन और छोटे वाले के डायमेंशन है सिक्स बाई थ्री और टू पॉइंट फाइव मीटर डीप। तो ये जो बाकी रेस्ट ऑफ द फील्ड है इसके ऊपर हमने वो मिट्टी डाल दी है, तो हमें हाइट पता लगानी है। तो हम बचे हुए एरिया, बचे हुए जो फील्ड है उसका एरिया फाइंड आउट कर लेते हैं। वो हो जाएगा ट्वेंटी बाई फोर्टीन माइनस ये जो कॉर्नर वाला, कॉर्नर वाला जो हमने पिट खोदा है इसका एरिया हम इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वो हो जाएगा सिक्स इंटू थ्री। इसकी हाइट अगर एक्स, एक्स से इंक्रीज हुई तो ये इसकी वॉल्यूम हो जाएगी और ये वॉल्यूम, वॉल्यूम डग आउट के इक्वल हो कर देंगे तो हमें एक्स की वैल्यू पता लग जाएगी। तो ये आ जाएगी two eighty minus eighteen x equals to eighteen into two point five. यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू आएगी, ये आ जाएगा forty five divided by two sixty two. ये हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा zero point one seven one seven metres. Thank you for watching this solution.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।